नमस्कार, स्वागत है आपका Pradesh Tak में। मैं हूं आपके साथ रीना। मध्य प्रदेश में bjp के इंदौर विधानसभा क्षेत्र से प्रत्याशी बनाए गए kailash vijayvargiya गुरुवार को मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों के दौरे पर थे। इस दौरान वे उज्जैन और खरगोन पहुंचे, जहां उन्होंने bjp कार्यकर्ताओं के साथ ही नाराज नेताओं से मुलाकात कर उन्हें पार्टी के लिए काम करने को मनाया। इस दौरान उन्होंने बता दिया कि आखिर चुनाव न लड़ने की इच्छा के बावजूद उनको अगर ये चुनाव लड़ना पड़ रहा है तो इसके पीछे उनके बॉस का हाथ। आपको बता दें कि उज्जैन में bjp से नागदा सीट पर तेज बहादुर सिंह को टिकट दिया है, जिससे नाराज होकर यहां के सक्रिय bjp नेता दिलीप सिंह शेखावत घर में बैठ गए हैं। वे भी नागदा सीट से टिकट मांग रहे थे। ऐसे में kailash vijayvargiya उनको मनाने उनके घर पहुंचे। विजयवर्गीय ने एक घंटे तक दिलीप सिंह शेखावत और उनके समर्थकों को मनाने की कोशिशें की। फिर बाहर आकर kailash vijayvargiya बोले, मेरा भी चुनाव लड़ने का मन नहीं था, लेकिन अचानक मेरे पास मेरे बॉस का फोन आ गया और अब बॉस ने बोला है तो चुनाव तो लड़ना ही पड़ेगा, हमें bjp के लिए काम करना होगा। modi जी, shivraj जी और bjp के शासन में ही मध्य प्रदेश और देश की तरक्की हुई है, इसलिए आपसी मतभेद छोड़कर बड़े मकसद के लिए काम करना होगा। bjp को हर हाल में जिताना होगा। अब सवाल ये उठता है कि आखिर kailash vijayvargiya का बॉस कौन है? सूत्रों के अनुसार kailash vijayvargiya ये इशारा देश के गृह मंत्री amit shah को लेकर कर रहे थे। बताते हैं कि विजयवर्गीय गृह मंत्री amit shah के करीबी हैं और उनके कहने पर ही वे चुनाव लड़ने को राजी हुए हैं। इसलिए kailash vijayvargiya ने कहा कि बॉस के फोन आने पर वे चुनाव लड़ने को तैयार हुए। kailash vijayvargiya मध्य प्रदेश के खरगोन जिले के दौरे पर भी गए। यहां पर bjp कार्यकर्ताओं से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मैं अपनी विधानसभा क्षेत्र में प्रचार नहीं करूंगा। इसके बाद भी पचास हजार वोटों से जीतने का दावा किया। साथ ही उन्होंने कहा कि इंदौर की सभी नौ सीट bjp जीतेगी और ये बात मैं जानता हूं, इसलिए मैं bjp के लिए पूरे देश में प्रचार करूंगा। kailash vijayvargiya ने कहा कि कांग्रेस अंग्रेजों की तरह फूट डालो और राज करो की नीति अपना रही है, इसलिए bjp कार्यकर्ताओं को कांग्रेस के षड्यंत्रों से सावधान रहना होगा। आपको बता दें कि दरअसल क्षेत्र में तीन हजार करीब कार्यकर्ताओं, पदाधिकारियों और सरपंचों में क्षेत्र के पूर्व विधायक दिलीप सिंह शेखावत को टिकट नहीं देने से नाराजगी है। सबने इस्तीफा पेश कर दिया है। इसी वजह से नाराजगी दूर करने और पार्टी में डैमेज कंट्रोल के लिए पहुंचे कैलाश ने सबको समझाते हुए कहा कि कभी-कभी हर निर्णय हमारी पसंद का नहीं होता। साथ ही उन्होंने बताया कि उनका भी चुनाव लड़ने का मन नहीं है। वहीं bjp ने अब तक अपने प्रत्याशियों की कुल चार लिस्ट जारी कर दी है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। जल्द फिर मिलेंगे कुछ और खबरों के साथ।
देश दुनिया और अपने आसपास की ताजा तरीन वीडियो को देखने के लिए Pradesh Tak को लाइक करें, फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। साथ ही ऐसी ताजा अपडेट के लिए Pradesh Tak डॉट कॉम पर विजिट करें।